सुप्रभात प्यारे बच्चों, मैं संजीत पांडे, प्रवक्ता Divine Public School Mohanapur Gorakhpur के वीडियो पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। बच्चों, आज हम कक्षा बारहवीं विषय हिंदी और रचनात्मक अभिव्यक्ति और माध्यम जो ग्रामर की पाठ्य पुस्तक है, उसमें संकलित एक पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया शीर्षक पढ़ेंगे, जिसमें फीचर लेखन आता है, रिपोर्ट आता है, आलेख आता है, साथ ही साथ पत्रकारों, कितने प्रकार के पत्रकार होते हैं और कितने तरह के लेख और किस किस शैली में लिखा जाता है, इन समस्त विभाग इन समस्त भागों से हम अवगत होंगे। एक एक करके विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले कि पत्रकारी लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया में एक अच्छा पत्रकार कैसे बना जाता है, अर्थात ये लिखने के लिए एक अच्छे पत्रकार की क्या भूमिका होती है, ये हम, हमारा सबसे अहम बिंदु है और इस पर हम चर्चा करेंगे। तो एक अच्छा पत्रकार या लेखक बनने के लिए निम्नलिखित जनसंचार माध्यमों में लिखने की अलग-अलग शैलियों से परिचित होना जरूरी है। कि इसकी अपनी अलग-अलग शैलियाँ होती हैं और उन समस्त शैलियों से आपको परिचित होना बहुत आवश्यक है, तभी आप इसके विषय में जान सकेंगे और देख सकेंगे, पढ़ सकेंगे। अखबारों या पत्रिकाओं में समाचार, फीचर, विशेष रिपोर्ट, लेख और टिप्पणियाँ प्रकाशित होती है। इन सबको लिखने की अलग-अलग पद्धतियाँ, अलग-अलग शैली होती है और अलग-अलग रूपों में इसको लिखा जाता है, जिनका ध्यान रखा जाना चाहिए। समाचार लेखन में उल्टा पिरामिड शैली का उपयोग किया जाता है। समाचार लिखते हुए छह ककारों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। जैसे कहता है कि अच्छे लेखन में कौन सी ऐसी बातें हैं, अर्थात अच्छे लेखन के लिए कौन-कौन सी इस तरह की बातें हैं जो ध्यान देने योग्य है। तो पहला है कि छोटे-छोटे वाक्य लिखें, अर्थात अच्छे लेखन में सबसे ज़रूरी जो है वो है कि छोटे-छोटे वाक्य लिखा जाए। और दूसरा है इसमें कि आम बोलचाल की भाषा और शब्दों का इस्तेमाल किया जाए, जो आम जन बोलता हो, समझता हो, पढ़ता सुनता हो, हमारे अपने परिवेश के शब्द हों, उनको प्रयोग किया जाए। तीसरा, लेखन में विविधता लाने के लिए छोटे वाक्यों के साथ साथ कुछ मध्यम आकार के और कुछ बड़े आकार के वाक्यों का भी प्रयोग करना चाहिए। लिखते हुए यह ध्यान रखें कि आपका उद्देश्य अपनी भावनाओं, विचारों और तथ्यों को व्यक्त करता है, न कि दूसरे को प्रभावित करता है। एक अच्छे लेखक को पूरी दुनिया से लेकर अपने आसपास घटने वाली घटनाओं, समाज और पर्यावरण पर गहरी निगाह रखनी चाहिए और उन्हें इस तरह से देखना चाहिए कि वो अपने लेख के लिए उससे विचार बिंदु निकाल सके और उस पर देख सके। अब हमारा शीर्षक आता है कि पत्रकारीय लेखन क्या है। तो इसमें हम देखेंगे कि अखबार पाठकों को सूचना देते हैं, कि अखबार पाठकों को सूचना देते हैं। उसके बाद उन्हें जागरूक और शिक्षित बनाने तथा उनका मनोरंजन करने का दायित्व निभाते हैं। लोकतांत्रिक समाज में वे एक पहरेदार, शिक्षक और जन्म जनमत निर्माता के तौर पर बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। अपने पाठकों के लिए वे बाहरी दुनिया में खुले खुलने वाली ऐसी खिड़की हैं जिनके जरिए असंख्य पाठक हर रोज़ सुबह देश, दुनिया और अपने आस पड़ोस की घटनाओं, समस्याओं, मुद्दों तथा विचारों से अवगत होते हैं। अखबार व अन्य समाचार माध्यमों में काम करने वाले पत्रकार अपने पाठकों, दर्शकों और श्रोताओं तथा सूचनाओं पहुंचाने के लिए लेखक के विभिन्न रूपों का इस्तेमाल करते हैं। इसे ही पत्रकारीय लेखन कहते हैं। पत्रकार तीन प्रकार के होते हैं। आता है अब एक अहम बिंदु है हमारे लिए कि पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं। तो पत्रकार तीन प्रकार के होते हैं। तीन तरह की मुख्य रूप से जो उनकी भूमिका होती है वह तीन तरह के पत्रकारों की होती है। तो पहला पूर्णकालिक पत्रकार होते हैं, दूसरा अंशकालिक पत्रकार होते हैं और तीसरा फ्रीलांसर पत्रकार होते हैं। ये ध्यान देने योग्य बात है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं आपके लिए, तो आप इस बिंदु को ज़्यादा ध्यान देंगे। पूर्णकालिक पत्रकार क्या है? तो इस श्रेणी के पत्रकार किसी समाचार संगठन में काम करने वाले नियमित वेतन भोगी कर्मचारी होता है। पूर्ण पत्रकार इस श्रेणी के पत्रकार जो होते हैं किसी समाचार संगठन में काम करने वाले नियमित वेतन भोगी कर्मचारी होते हैं। दूसरा अंशकालिक पत्रकार है, तो इस श्रेणी के पत्रकार किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर एक निश्चित समयावधि के लिए कार्य करते हैं। और तीसरा जो है फ्रीलांसर पत्रकार है। इस श्रेणी के पत्रकारों का संबंध किसी विशेष समाचार पत्र से नहीं होता, बल्कि वे भुगतान के आधार पर अलग अलग समाज पर समाचार पत्रों के लिए लिखते हैं। अब आता है कि साहित्यिक और पत्रकारी लेखन में क्या अंतर है? तो पत्रकारी लेखन का संबंध तथा दायरा समसामयिक और वास्तविक घटनाओं, समस्याओं तथा मुद्दों से होता है। यह साहित्यिक और सृजनात्मक लेखन कविता, कहानी, उपन्यास आदि इस मायने में अलग हैं कि इनका रिश्ता तथ्यों से होता है, न कि कल्पना से। अब आता है पत्रकारी लेखन साहित्यिक और सृजनात्मक लेखन से इस मायने में भी अलग है कि यह अनिवार्य रूप से तात्कालिकता और अपने पाठकों की रुचियों तथा ज़रूरतों को ध्यान में रखकर किए जाने वाला लेखन है, जबकि साहित्यिक और सृजनात्मक लेखन में लेखक को काफ़ी छूट दी जाती है। पत्रकारीय लेखन के स्वमणीय तथ्य क्या हैं कि पत्रकारी लेखन करने वाले विशाल जन समुदाय के लिख, लिए लिखते हैं, जिसमें पाठकों का दायरा और ज्ञान का स्तर विस्तृत होता है। इसके पाठक मजदूर से विद्वान तक होते हैं, अतः इसकी लेखन शैली और भाषा बिल्कुल अलग होती है। जैसे सरल, सहज और रोचक होनी चाहिए। दूसरा, अलंकारिक और संस्कृतनिष्ठ होने की बजाय आम बोलचाल की भाषा होनी चाहिए। तीसरा है, शब्द सरल और आसानी से समझ में आने वाले होने चाहिए। और चौथा है कि वाक्य छोटे और सहज होने चाहिए, छोटे छोटे वाक्य और सहज वाक्य होने चाहिए। पत्रकारी लेखन का सबसे जाना पहचाना रूप समाचार लेखन है। आमतौर पर समाचार पत्रों में समाचार पूर्णकालिक और अंशकालिक पत्रकार लिखते हैं, जिन्हें संवाददाता या रिपोर्टर कहते हैं। समाचार लेखन की विशेष शैली क्या होती है? तो अखबारों में प्रकाशित अधिकांश समाचार जो अखबार में प्रकाशित होते हैं, वे अधिकांश समाचार आमतौर पर समाचार पत्रों में समाचार एक खास शैली में लिखे जाते हैं। इस समाचारों में किसी भी घटना, समस्या या विचार के सबसे महत्वपूर्ण तथ्य, सूचना या जानकारी को सबसे पहले पैराग्राफ में लिखा जाता है। इसके बाद के पैराग्राफ में उससे कम महत्वपूर्ण सूचना या तथ्य दी जाती है। यह प्रक्रिया तब तक जारी रहती है जब तक समाचार खत्म नहीं हो जाता। अब आता है कि उल्टा पिरामिड शैली। तो समाचार लेखन की एक विशेष शैली है जिसे उल्टा पिरामिड शैली इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल के नाम से जाना जाता है। यह समाचार लेखन की सबसे लोकप्रिय, उपयोगी और बुनियादी शैली मानी जाती है। यह शैली कहानी या कथा लेखन की शैली के ठीक उल्टी होती है। जैसे उल्टा पिरामिड शैली का ऊपर का खाका जो होता है वह त्रिकोणीय आकार का होता है और जो सबसे ऊपर का हिस्सा होता है वह त्रिकोणीय आकार का उल्टा शिव होता है, अर्थात त्रिकोण को उलट करके कर दिया जाता है। जो सबसे इंट्रो, जिसको मुखड़ा कहते हैं, वह सबसे इम्पोर्टेंट समाचार उसमें समाहित होता है। जो हेडिंग शीर्षक होते हैं, एक से दो लाइन में अपनी बातें समाचार वाचक उसमें रखते हैं। दूसरा बॉडी अर्थात उसका सिरा आता है जिसमें संपूर्ण बातें रखी जाती है, और अगला समापन उसका होता है जो विभिन्न बिंदुओं के तहत किया जाता है। तो उल्टा पिरामिड शैली का इसमें होना बहुत आवश्यक है। अब आता है कि समाचार लेखन के छह ककार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आप इसको गौर से देखिएगा। हर एक समाचार वाचक को, अर्थात जो समाचार लेखन कार्य करते हैं हर एक पत्रकार को इसकी जानकारी होना बहुत आवश्यक है, बहुत आवश्यक है। तो पहला इसमें होता है कि क्या छह ककार जो होते हैं, ककार में प्रारंभिक बिंदु होती है, किसी भी चीज़ का अपना स्वर व्यंजन होता है, प्रारंभिक शब्द होते हैं। तो कहता है कि क्या, कहाँ, किसके, कैसे, कब, क्यों इत्यादि जो शब्द होते हैं ये छह ककार होते हैं। समाचार के मुखड़े इंट्रो यानी पहले पैराग्राफ या शुरुआती दो तीन पंक्तियों में आम तौर पर तीन या चार ककारों को आधार बनाकर खबर लिखी जाती है। जैसे चार ककार हैं, क्या, कौन, कब और कहाँ। चार बातें किसी भी न्यूज में अगर हम सम्मिलित कर देते हैं तो वहाँ से जो कैलकुलेशन निकलता है, उसका जो उसका मुख्य अंश निकल, सार निकलता है, उस बातों को हम ऊपर इंडो या मुखड़ा में रखने का कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए आप देखेंगे कि 26 जून 2015 के हिंदुस्तान दैनिक में प्रकाशित समाचार पत्र पर ध्यान दीजिए कि 23 अगस्त को देश भर के लाखों केंद्रों पर नौ साक्षरों की परीक्षा होगी, जिसमें एक करोड़ से ज़्यादा लोगों के बैठने की संभावना है। देश में दुनिया होगी दुनिया की सबसे बड़ी परीक्षा, इंट्रो हुआ, मुखड़ा हुआ, क्या अब चारों पॉइंट्स बनते हैं वहाँ पे कि क्या दुनिया की सबसे बड़ी परीक्षा किसकी, नौ साक्षरों की, जो न, अभी नए नए पढ़ने लिखने वाले, नए क्षेत्रों में सीखने वाले हैं, इस तरह की। कब? 23 अगस्त 2015 को। कहाँ पर? देश भर के लाखों केंद्रों पर समाचार का इंट्रो बनता है। मुखड़ा जो होता है वो होता है कि समाचार का इंट्रो, मानव संसाधन विकास मंत्रालय अगले महीने 23 अगस्त 2014 को दुनिया की सबसे बड़ी परीक्षा कराने जा रहा है। इसमें एक करोड़ से ज़्यादा नौ साक्षर परीक्षार्थियों के हिस्सा लेने की संभावना है। परीक्षा देश के सब 26 राज्यों के 410 जिलों में से दो लाख से ज़्यादा केंद्रों पर होगी। इस तरह की संभावना व्यक्त की गई है। अब आता है कि दूसरा स्टेप जो उसका होता है, जो बॉडी होती है, बॉडी जहाँ पे सार लिखा जाता है, तो वो क्या है कि कैसे, क्यों, चार उसमें दो इसमें आते हैं कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय राज्य के शिक्षा विभाग तथा मुक्त विद्यालय संस्थानों के सहयोग से क्यों अधिकाधिक लोगों को साक्षर बनाना इसका उद्देश्य है। तो समाचार की बॉडी जो होती है उसमें मंत्रालय साक्षर भारत अभियान के तहत पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए इस परीक्षा का आयोजन कर रहा है। स्कूल न जा पाने वाले सोलह साल से लेकर किसी भी आयु तक के लोग इसमें भाग ले सकते हैं जो साक्षर भारत अभियान में शिक्षा ले रहे हैं। इसे अंजाम देने में मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अलावा राज्यों के शिक्षा महकमे, प्रौढ़ शिक्षा विभाग, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान के कर्मियों और स्वयंसेवक भी जुटे हुए हैं। इस तरह से अगर हम खबरें प्रकाशित करते हैं तो सबसे रुचिकर और सबसे व्यवस्थित खबर हमारी मानी जाती है और सबसे बेहतर होता है। अब आता है समाचार लेखन के कुछ अन्य उदाहरण कि आठ मिनट में आठ करोड़ की बैटरी चोरी। अब आप देखेंगे दिलचस्प है कि लक्ष्मी नगर के चोरों ने सिर्फ आठ मिनट में आठ करोड़ आठ कारों से बैटरी चोरी कर ली। खास बात यह है कि इन चोरों ने सिर्फ मारुति की कारों को ही निशाना बनाया। मंगलवार सुबह चार बजे हुई घटना गली में लगे सीसीटीवी सीसीटीवी में कैद हुई थी। पीड़ित लोगों ने सकबरपुर थाने में चोरी का मामला दर्ज कराया है। इस तरीके से इसकी खबर बनती है। दूसरा, गैस सिलेंडर में रिफिलिंग से धमाका, छत उड़ी, इस तरह के मैसेज, इस तरह की खबरें बनती हैं। अब होता है अगला कि फीचर क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और शायद आपको पाँच नंबर एग्जाम में दे भी दे, तो इससे जो फीचर आएंगे वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। कि समकालीन घटना, फीचर क्या होता है, तो समकालीन घटना या किसी भी क्षेत्र विशेष की विशिष्ट जानकारी के सचित्र तथा मोहक विवरण को फीचर कहा जाता है। इसमें तथ्यों को मनोरंजक ढंग से प्रस्तुत किया जाता है। इसके संवादों में गहराई होती है। यह सुव्यवस्थित, सृजनात्मक व आत्मनिष्ठ लेख है, जिसका उद्देश्य पाठकों को सूचना देना तथा उन्हें शिक्षित करने के साथ-साथ मुख्य रूप से उनका मनोरंजन कराना भी होता है। फीचर में विस्तार की अपेक्षा होती है।
इसकी अपनी एक अलग शैली होती है। एक विषय पर लिखा गया फीचर प्रस्तुति विविधता के कारण अलग अंदाज प्रस्तुत करता है। इसमें भूत, वर्तमान तथा भविष्य का समावेश हो सकता है। इसमें तथ्य, कथन व कल्पना का उपयोग किया जाता है। फीचर में आंकड़े, फोटो, कार्टून, चार्ट, नक्शे आदि का उपयोग उसे रोचक बना देते हैं। अब आता है कि फीचर व समाचार में क्या अंतर है। तो फीचर में लेखक के पास अपनी राय या दृष्टिकोण और भावनाएँ जाहिर करने का अवसर होता है, और जबकि समाचार लेखन में वस्तुनिष्ठता और तथ्यों की शुद्धता पर जोर दिया जाता है। फिर कहता है कि फीचर लेखन में उल्टा पिरामिड शैली का प्रयोग नहीं होता, इसकी शैली कथात्मक होती है, अर्थात एक स्टेप दर स्टेप चलती है और इस तरीके से वर्णित होती है। दूसरा, फीचर लेखन की भाषा सरल, रूपात्मक व आकर्षक होती है, परंतु समाचार की भाषा में सपाट बयानी होती है। और चौथा है, फीचर में शब्दों की अधिकतम सीमा नहीं होती। ये आमतौर पर 200 शब्दों से लेकर 250 शब्दों तक के होते हैं, जबकि समाचारों पर शब्द सीमा लागू होती है। फीचर का विषय कुछ भी हो सकता है, समाचार का नहीं हो सकता है। फीचर के प्रकार क्या क्या हैं? तो समाचार फीचर है, घटनापरक फीचर है, व्यक्तिगत व्यक्तिपरक फीचर है, लोकाभिरुचि फीचर है, सांस्कृतिक फीचर है, साहित्यिक फीचर है, विश्लेषण फीचर है, विज्ञान फीचर है। अब आता है कि फीचर लेखन से संबंधित कुछ प्रमुख बातें होती हैं जो हर एक फीचर फीचर लेखक को जाननी चाहिए। तो वो कौन सी है कि फीचर को सजीव बनाने के लिए उसमें उस विषय से जुड़े लोगों की मौजूदगी जरूरी होती है। दूसरा है, फीचर के कथ्य को पात्रों के माध्यम से बताना चाहिए। तीसरा है, कहानी को बताने का अंदाज ऐसा हो कि पाठक यह महसूस करे कि वे घटना को खुद देख और सुन रहे हैं। चौथा है, फीचर मनोरंजक व सूचनात्मक होना चाहिए। पांचवा है, फीचर शोध रिपोर्ट नहीं है। छठा, इसे किसी बैठक या सभा के कार्यवाही विवरण की तरह नहीं लिखा जाना चाहिए। सातवां है, फीचर का कोई न कोई उद्देश्य होना चाहिए। इस उद्देश्य के इर्द गिर्द सभी प्रासंगिक सूचनाएँ, तथ्य और विचार गुथे होते चाहिए। फीचर तथ्यों, सूचनाओं और विचारों पर आधारित कथात्मक विवरण और विश्लेषण होता है। और इस तरह से पैराग्राफ, लास्ट की जो पॉइंट्स हैं कि पैराग्राफ छोटे होने चाहिए तथा एक पैराग्राफ में एक पहलू पर ही फोकस करना चाहिए, ये इसमें सबसे ध्यान देने वाली बात है। कुछ फीचर्स के उदाहरण भी देखने को मिल रहे हैं आपको। तो आप देखेंगे कि वन रहेंगे तो हम रहेंगे, वन रहेंगे तो हम रहेंगे। शीर्षक है वन रहेंगे तो हम रहेंगे। मनुष्य और प्रकृति में गहरा संबंध रहा है।
मानव अपनी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पूर्णतः प्रकृति पर निर्भर है। वन संपदा भी प्रकृति की एक अद्भुत और अत्यंत उपयोगी then है। वन तथा पेड़ पौधे पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड सोख कर उसे प्राणदायिनी ऑक्सीजन में बदलते हैं। वृक्षों का प्रत्येक अंग, फल, फूल, पत्तियाँ, छाल, यहाँ तक कि जड़ भी उपयोग में आती है। इनसे हमें स्वादिष्ट फलों के साथ साथ जीवन रक्षक औषधियाँ भी प्राप्त होती हैं। अगर इस तरीके से हम उस पर चर्चा करें, उस बिंदु को देखें और एक एक बिंदु पर अपने समीकरण को सटीक तरीके से प्रस्तुत करें तो एक अच्छा फीचर लेखक हम हो सकते हैं और लिख सकते हैं। अब आता है दूसरा कि स्वच्छ भारत पर एक फीचर लेखन की शैली है। दो तीन उदाहरण मैंने दिया है तो आप इसको देखेंगे। अब अगला जो टॉपिक हमारा होगा वो रिपोर्ट है। तो रिपोर्ट समाचार पत्र, रेडियो और टेलीविज़न की एक विशेष विधा है। रिपोर्ट जो समाचार पत्र होता है, टेलीविज़न जो होती है, रेडियो जो होता है, उसकी अपनी एक विशेष विधा है। इसके माध्यम से किसी घटना, समारोह या आँखों देखे किसी अन्य कार्यक्रम की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है। चूँकि दूरदर्शन दृश्य एवं श्रव्य दोनों ही उद्देश्य पूरा करने वाला माध्यम है, अतः इसके लिए आँखों देखी घटना की रिपोर्ट तैयार की जाती है। जबकि रेडियो के लिए केवल सुनने योग्य रिपोर्ट तैयार करने से काम चल जाता है। कभी संचालक द्वारा दी जा रही कार्यवाही का विवरण देखकर ही उसे रिपोर्ट का आधार बनाकर रिपोर्ट तैयार कर ली जाती है। रिपोर्टर की विशेषताएँ हैं कि रिपोर्ट की पहली मुख्य विशेषता उसकी संक्षिप्तता है। कितना संक्षिप्त शब्दों में कितनी बात, बड़ी बातें कह पा रहा है, यह रिपोर्ट की अपनी विशेषता पर निर्भर करता है। दूसरा है, रिपोर्ट की दूसरी मुख्य विशेषता उसकी निष्पक्षता है, अर्थात वो एकदम निष्पक्ष होना चाहिए। वह आजकल की पत्रकारिता की तरह नहीं कि चंद रुपयों आदि को लेकर के उस घेरे में आ जाता है और ऐसा लेखन करने लगता है। उसका पक्ष जो हो, अर्थात वह जिधर की तरफ समाचारों के दो पहलू को दिखा रहा हो तो उसमें दोनों का एकदम निष्पक्ष जाँच हुआ हो। अगला है, रिपोर्ट की तीसरी प्रमुख विशेषता उसकी सत्यता है। चौथा, रिपोर्ट की अगली विशेषता उसकी पूर्णता है और रिपोर्ट की अगली विशेषता उसका संतुलित होना होता है। अगला एक फीचर है कि मुंबई पर हमले के संबंध में रिपोर्ट पेश है, कमजोर थे हम, जिसका शीर्षक है मुंबई आतंकी हमले की जाँच करने वाली प्रधान समिति ने मुंबई के तत्कालिक पुलिस कमिश्नर हसन गफूर की गंभीर सूच पाई, गंभीर चूक पाई। समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि गफूर आतंकी हमले के दौरान शहर में फैली युद्ध जैसी स्थिति से निपटने में नाकाम रहे। रिपोर्ट में राज्य व शहर के अलावा अधिकारियों पर हमले के दौरान सामान्य कार्यप्रणाली एसओपी का पालन न करने का आरोप लगाया गया है। इस तरीके से अगर हम करते हैं तो हमारा सबसे बेहतर फीचर माना जाएगा। अब आता है कि विशेष, ओ सॉरी, रिपोर्ट माना जाएगा। अब आता है कि रिपोर्ट लिखें कैसे। हमारे लिए एक समस्या ये पैदा होती है कि अच्छे रिपोर्टर हम कैसे बन सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं उसको। तो है कि अखबारों और पत्र पत्रिकाओं में सामान्य समाचारों के अलावा गहरी छानबीन, विश्लेषण और व्याख्या के आधार पर विशेष रिपोर्ट भी प्रकाशित होती है। ऐसी रिपोर्ट को तैयार करने के लिए किसी घटना, समस्या या मुद्दे की गहरी छानबीन की जाती है। उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को इकट्ठा किया जाता है और उस पर विश्लेषण के जरिए उसके नतीजे या प्रभाव को स्पष्ट किया जाता है। विशेष रिपोर्ट के प्रकार हैं खोजी रिपोर्ट, दूसरा है इन डेप्थ रिपोर्ट, विश्लेषण रिपोर्ट और विवरणात्मक रिपोर्ट। खोजी रिपोर्ट, इस प्रकार की रिपोर्ट में रिपोर्टर मौलिक शोध और छानबीन के जरिए सूचनाएँ तथा तथ्य सामने लाता है। इन डेप्थ रिपोर्ट, इस प्रकार की रिपोर्ट में सार्वजनिक तौर पर उपलब्ध तथ्यों, सूचनाओं और आंकड़ों की गहरी छानबीन की जाती है। विश्लेषण रिपोर्ट, इस प्रकार की रिपोर्ट में घटना या समस्या से जुड़े तथ्यों के विश्लेषण और व्याख्या पर जोर दिया जाता है। विवरणात्मक रिपोर्ट, इस तरह की रिपोर्ट में किसी घटना या समस्या के विस्तृत और बारीक भी करने की कोशिश की जाती है। विभिन्न प्रकार की विशेष रिपोर्ट को समाचार लेखन की उल्टा पिरामिड शैली में ही लिखा जाता है, लेकिन कई बार ऐसे रिपोर्ट को फीचर शैली में भी लिखा जाता है, चूँकि रिपोर्ट, ऐसी रिपोर्ट सामान्य समाचारों की तुलना में बड़ी विस्तृत होती है। अब एक विशेष रिपोर्ट का उदाहरण भी दे रहा है, पानी का संकट, पहल का इंतजार आदि आदि करके, और ऐसे रिपोर्ट प्रस्तुत होते हैं हमारे सामने। अब एक अगला शीर्षक आता है कि आलेख। आलेख एक तरह का बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी एक विषय पर विचार प्रधान एवं गद्य प्रधान अभिव्यक्ति को आलेख कहा जाता है। किसी एक विषय पर विचार प्रधान या गद्य प्रधान अभिव्यक्ति को आलेख कहा जाता है। आलेख वस्तुतः एक प्रकार के लघु यानी छोटे लेख होते हैं जो अधिकतर संपादकीय पृष्ठ पर ही प्रकाशित होते हैं। इनका संपादकीय से कोई संबंध नहीं होता। ये लेख किसी भी क्षेत्र से संबंधित हो सकते हैं, जैसे खेल, समाज, राजनीति, अर्थ, फिल्म। इनमें सूचनाओं का होना अनिवार्य है। आलेख के मुख्य अंग हैं भूमिका, विषय का प्रतिपादन, तुलनात्मक चर्चा व निष्कर्ष। सर्वप्रथम शीर्षक के अनुकूल भूमिका लिखी जाती है। यह बहुत लंबी न होकर संक्षेप में लिखी जानी चाहिए। विषय के प्रतिपादन में विषय का वर्गीकरण, आकार, रूप व क्षेत्र आते हैं। इनमें विषय का क्रमिक विकास किया जाता है। विषय में तारतम्यता व क्रमबद्धता अवश्य होनी चाहिए। तुलनात्मक चर्चा में विषय वस्तु का तुलनात्मक विश्लेषण किया जाता है और विषय का शीर्षक और निष्कर्ष प्रस्तुत किया जाता है। यह इसकी अपनी अहम भूमिका होती है।
आलेख रचना के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई जाती हैं जो निम्न है कि लेख लिखने से पूर्व विषय का चिंतन मनन करके विषय वस्तु का विश्लेषण करना चाहिए। आप लेख स्टार्ट कर रहे हैं, इससे पहले आप उसका अच्छी तरह से चिंतन मनन कर करके और उसकी रूपरेखा का आप अच्छे तरीके से चयन कर लें। दूसरा है विषय वस्तु से संबंधित आंकड़ों व उदाहरणों का उपयुक्त संग्रह करना चाहिए। तीसरा है लेख में श्रृंखलाबद्धता होनी चाहिए। और चौथा है लेख की भाषा सरल, बोधगम्य व रोचक होनी चाहिए। बहुत कुछ बड़े नहीं होने चाहिए। एक परिच्छेद में एक ही वाक्य व्यक्त करने चाहिए। लेख की प्रस्तावना व समापन पर रोचकता होनी चाहिए। छठा है विरोधाभास, दोहरापन, असंतुलन, तथ्यों की असंगतता आदि से बचना चाहिए। और इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके अगर हम अपना आलेख लिखते हैं तो वो सबसे बेहतर आलेख माना जाता है। जैसे एक अच्छा स्कूल हुआ, भारतीय कृषक की चुनौती हुई, मनोरंजन का नया बॉस हुआ, कॉमनवेल्थ गेम हुआ, इन सारे शीर्षकों पे अगर हम लिखने का कार्य करते हैं तो बहुत ही अच्छा आलेख लिख सकते हैं और हम अच्छे नंबर पा सकते हैं। तो आप इसको ध्यान दीजिए और इस पर अपनी सारी चीज़ें व्यक्त करिए और इस लेखों को ध्यान से देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी और आप अच्छे से कर पाएंगे। धन्यवाद।